नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग UPPSC 2023 के लिए करंट अफेयर की शुरू शुरू किए हैं और यह इसका पांचवा भाग है। तो आइए देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न। लोग इंटरपोल की नब्बेवीं महासभा नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। भारत उन्नीस सौ उनचास में इसमें शामिल हुआ था। वर्तमान में इसके कुल एक सौ पंचानवे सदस्य देश हैं और यह जो स्टेटमेंट है यह इंटरपोल के संदर्भ में यह सभी स्टेटमेंट है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल एक और दो, या एक दो तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है। इंटरपोल की नब्बेवीं जो बैठक आयोजित की गई थी वह नई दिल्ली में आयोजित की गई थी और इसे 18 से 21 अक्टूबर के मध्य आयोजित की गई थी। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है। भारत जो है उन्नीस सौ उनचास में इंटरपोल का जो है एक सदस्य देश बना था और वर्तमान में जो है इंटरपोल के कुल एक सौ पंचानवे सदस्य देश हैं। इसका जो तीसरा स्टेटमेंट यह भी सही है। तो इस प्रकार जो है ऑप्शन डी है आपका सही होगा। इंटरपोल की जो स्थापना हुई है वह वर्ष 1923 में इसकी स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है लियोन्स जो फ्रांस में स्थित है, यहाँ पर इसका मुख्यालय स्थित है। और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं इंटरपोल के वह अहमद नासर अल रईसी जो है इसके अध्यक्ष हैं। पिछली बार जो बैठक भारत में आयोजित की गई थी वह 25 साल पहले अर्थात उन्नीस सौ सत्तानवे में इंटरपोल की बैठक आयोजित की गई थी भारत में और इसकी नब्बेवीं जो बैठक हुई है ये आपके नई दिल्ली में आयोजित की गई है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। भारत ने किस राज्य में शहरी सेवाओं के के सुधार के लिए एडीबी के साथ 125 मिलियन डॉलर के ऋण के समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तेलंगाना, केरल, हिमाचल प्रदेश या तमिलनाडु। तो भारत ने जो समझौता किया एडीबी के साथ 125 मिलियन डॉलर का, वह आपका तमिलनाडु के लिए किया है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। बात करते हैं हम लोग एडीबी की। तो एडीबी जो स्थापना हुई है वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में एडीबी की स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है वह मनीला फिलीपींस में जो है इसका मुख्यालय स्थित है और वर्तमान में जो इसके कुल अड़सठ सदस्य देश हैं।
ये सभी फैक्ट आप लोग नोट करते चलिएगा। आते हैं अगला प्रश्न लोग। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 के संदर्भ में यहाँ पर रैंकिंग दी गई है। चार, बेलारूस की एक, बांग्लादेश की चौंसठ, भारत की एक सौ सात और पाकिस्तान की निन्यानवे दी गई है। इसमें आपको बताना है कौन सी रैंकिंग जो है सही सुमिलित है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में बेलारूस की जो रैंकिंग है वह पहली है, यह शीर्ष पर है। इसमें भारत की जो रैंकिंग वह 107 है, पाकिस्तान की जो रैंकिंग आपकी 99 है, परंतु बांग्लादेश की जो रैंकिंग है वह चौंसठ नहीं है, बल्कि बांग्लादेश की जो रैंकिंग है वह चौरासी है, चौरासी है। तो इसका जो पहला, तीसरा और चौथा आपका सही सुमेलित है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। साथ में जो है 64 जो है ये आपके श्रीलंका का है, जो भारत का पीछा काफ़ी अच्छा है। इसके साथ ही नेपाल की जो रैंकिंग है इसमें है वह 81 है, बांग्लादेश की 84 है और पाकिस्तान आपका 99 है और भारत इस रैंकिंग में कुल 107वें स्थान पर है। और इसमें कुल जो रैंकिंग जारी की गई थी वह कुल 121 देशों की रैंकिंग जारी की गई थी, जिसमें भारत का 107वां स्थान है जो काफ़ी ख़राब है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। गूगल ने प्रोजेक्ट वाणी किसके सहयोग से शुरू किया है? आईआईटी मद्रास, आईआईटी कानपुर, भारतीय विज्ञान संस्थान या दिल्ली यूनिवर्सिटी? तो गूगल ने इसे शुरू किया है भारतीय विज्ञान संस्थान के सहयोग से। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। और इसके साथ जो है आर्ट, आर्ट पार्क है वह भी इसमें सहयोग किया है। और इसके तहत जो तीन साल में कुल 777 जिलों में जिलों के लगभग एक मिलियन लोगों के भाषण सेट एकत्र करके जो है पूरे भारत में उपयोग की जाने वाली विविध भाषाओं का मानचित्रण किया जाएगा। और इसका जो उद्देश्य है एक स्वचालित भाषण पहचान, भाषण से अनुवाद और प्राकृतिक भाषा समझ जैसे तकनीकों का विकास किया जाएगा प्रोजेक्ट वाणी के तहत। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस सेना बल का प्रहरी ऐप लॉन्च किया है? एसएसबी, सीआईएसएफ, बीएसएफ या सीआरपीएफ? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी बीएसएफ का जो है प्रहरी ऐप को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने लॉन्च किया है। बीएसएफ की जो स्थापना हुई है वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में बीएसएफ की स्थापना हुई है और इसे रक्षा की पहली पंक्ति के नाम से भी जाना जाता है और यह केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत जो है आता है। एसएसबी जो 2022 में अपना 1 दिसंबर को अट्ठानवा जो है अट्ठावनवा स्थापना दिवस मनाया है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। 720 megawatt Mangdechhu hydro power project को नेपाल ने किस देश के सहयोग से स्थापित किया है? चीन, बांग्लादेश, अमेरिका या भारत?
तो नेपाल ने इसे स्थापित किया है भारत के सहयोग से। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है वर्ष 2019 में किया था नेपाल के लिए। और इसकी जो क्षमता वह कुल आपकी 720 मेगावाट की है। और इसकी, इसके बनने जो है भूटान में 44% जो है बिजली उत्पादन की वृद्धि हो गई है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। गृह मंत्रालय और किस राज्य ने जेड यू एफ सशस्त्र समूह के साथ संचालन समाप्त समझौते पर हस्ताक्षर किया है? मेघालय, मणिपुर, नागालैंड या उड़ीसा। यह आपका समझौता हुआ है गृह मंत्रालय, मणिपुर सरकार और जेलियनग्रोंग यूनाइटेड फ्रंट, जिसे जेड यू एफ के नाम से जाना जाता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और यह है नागाओं का एक सशस्त्र समूह है जो मणिपुर में जो है सक्रिय है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। UPPCS 2022 में जो है इसी प्रकार के क्वेश्चन आया था और आगे भी UPPCS में आने की संभावना है। यह प्रश्न आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। हाल ही में किस शहर में खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया गया है? मैसूर, नई दिल्ली, पुणे या उडुपी। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी उडुपी में जो है खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया गया है। और इसका जो उद्घाटन है वह केंद्रीय युवा कार्यक्रम व खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने इसका उद्घाटन किया है। और उडुपी जो है यह कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक में स्थित है। और यह स्पोर्ट्स साइंस सेंटर खेल वैज्ञानिकों एवं एथलीटों का जो है एथलीटों को एक साथ लाएगा और यह आपके उडुपी में उसका उद्घाटन किया गया है। लवलीना बोरगोहेन, निकहत जरीन ने महिला मुक्केबाजी राष्ट्रीय चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य या इनमें से कोई नहीं। तो इन दोनों ने जो है स्वर्ण पदक जीता है और इन्होंने फाइनल में लवलीना बोरगो-, बोरगोहेन ने जो है फाइनल में अरुंधति चौधरी को हराकर जो है स्वर्ण पदक जीता है। और इनकी जो कैटेगरी थी वो 75 किलोग्राम वर्ग कैटेगरी में इन्होंने जीता है। और इसके साथ निकहत जरीन जो है इन्होंने अनामिका को हराकर 50 किलोग्राम वर्ग कैटेगरी में स्वर्ण पदक जीता है। लवलीना बोरगोहेन जो है ये आपके असम की हैं और निकहत जरीन आपके तेलंगाना की हैं। इनके राज्य को जरूर नोट कर लीजिएगा आप लोग, यहाँ से भी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। और यह जो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी यह भोपाल में आयोजित की गई थी प्रतियोगिता महिला मुक्केबाजी राष्ट्रीय चैंपियनशिप। इसे 20 से 26 दिसंबर के मध्य जो है आयोजित की गई थी मध्य प्रदेश में। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है।
आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelims, BPSC सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है और 2020 की इसकी थीम किसी को भी पीछे ना छोड़ें, लीव नो वन बिहाइंड थी। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है सही है, केवल एक, केवल दो, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी, इसके जो दोनों स्टेटमेंट है वह सही है। विश्व खाद्य दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 16 अक्टूबर को मनाया जाता है और दो, इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है। और 2022 में जो इसकी थीम रखी गई थी किसी को भी पीछे ना छोड़ें, लीव नो वन बिहाइंड जो है इसकी थीम रखी गई थी। और इसकी जो है अंतर्राष्ट्रीय जो संगठन है विश्व खाद्य का, वह खाद्य व कृषि संगठन है और इसकी जो स्थापना की गई थी, जिसे हम लोग एफ ए ओ के नाम से जानते हैं, इसकी जो स्थापना की गई थी वर्ष 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका जो मुख्यालय है वह रोम इटली में इसका मुख्यालय है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। Centre for economics and business research, जिसे सर्व के नाम से जाना जाता है, के अनुसार भारत विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था कब तक बन जाएगा? 2030, 2033, 2035 या 2037? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, वर्ष 2037 तक जो है भारत विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। यहाँ से एक प्रश्न और आपकी परीक्षा में पूछा सकता है कि भारत 10 ट्रिलियन जो है इकोनॉमी वाला देश कब तक बन जाएगा? तो वह आपका 2035 तक बन जाएगा भारत 10 ट्रिलियन इकोनॉमी वाला देश। अगर प्रश्न पूछता है तीसरी अर्थव्यवस्था तक कब कब तक बन जाएगा, तो आपका 2037 तक बन जाएगा। और वर्तमान भारत कौन सी अर्थव्यवस्था बना है? वो आपकी पांचवीं अर्थव्यवस्था भारत है विश्व की। ये तीनों फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिएगा। वर्तमान में पांचवीं अर्थव्यवस्था भारत, 2035 तक 10 ट्रिलियन का टारगेट भारत का है कि यह पूरा कर लेगा, और 2037 तक जो है विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था आपका भारत बन जाएगा। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक संदर्भ में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी और Oxford poverty and human development initiative OPHI ने वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2021 जारी किया है और इस सूचकांक में भारत की रैंक छाछठवीं है। इसमें कुल चार आयाम होते हैं। इन तीनों स्टेटमेंट में आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन या एक दो तीन।
इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और Oxford poverty and human development initiative ने वैश्विक बहुआयामी सूचकांक 2021 को जारी किया है। इसका दूसरा स्टेटमेंट यह भी सही है, इसमें भारत की जो रैंकिंग है वो छाछठवीं है। तीसरा जो स्टेटमेंट यह गलत है, इसमें चार आयाम नहीं होते हैं बल्कि इसमें तीन आयाम होते हैं, और वह आयाम आपका शिक्षा है, स्वास्थ्य है और जीवन स्तर होता है। तो टोटल जो है तीन स्तर होते हैं, तीन आयाम होते हैं वैश्विक बहुआयामी सूचकांक, गरीबी सूचकांक के लिए। और यह जो शीर्षक से जारी किया गया था वह unpacking deprivation bundle to reduce multi dimensional poverty के नाम से जो है शीर्षक के रूप में इसे जारी किया गया था, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक को। एक चीज़ और आप लोग भारत नोट कर लीजिए, भारत के परिप्रेक्ष्य में, भारत के परिप्रेक्ष्य में जो सबसे ज़्यादा गरीबी वो आपकी बिहार में है, बिहार में सबसे ज़्यादा गरीबी है। दूसरे स्थान पर आपका झारखंड है, और हम लोग भी बहुत पीछे नहीं है। यूपी जो है वो तीसरे नंबर पर है, यूपी जो है तीसरे नंबर पर है। सबसे ज़्यादा गरीबी बिहार में है, दूसरे स्थान पर आप झारखंड और तीसरे स्थान पर आपका यूपी है। और सबसे कम गरीबी कहाँ पर, वह भी आप लोग जान लीजिए। सबसे कम जो गरीबी है वो आपके केरल में है, दूसरे स्थान पर पुदुचेरी में और तीसरे स्थान पर आपका लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप में। तो इस प्रकार जो है इसका जो पहला स्टेटमेंट है वो आपका सही है, पहला जो ऑप्शन है वो सही है, केवल एक और दो। आते हैं अगला प्रश्न लोग। एक अक्टूबर 2022 को भारत के कुल कितने शहरों में 5G सेवा शुरू हुई है? 10, 12, 14 या 13? तो भारत कुल 13 शहरों में 1 अक्टूबर 2022 को 5G सेवा शुरू की है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। इसमें आपका दिल्ली है, गुरुग्राम है, मुंबई है, पुणे है, अहमदाबाद है, कोलकाता, लखनऊ, गांधीनगर, चंडीगढ़, हैदराबाद, चेन्नई और जामनगर। आप लोग इस संख्या सब नोट कर लीजिए, वह बहुत है। तेरह शहरों में जो है 5G सेवा शुरू की गई है एक अक्टूबर 2022 को। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। भारत का पहला multi modal logistic park M M L P कहाँ बनाया जाएगा? ग्वालियर, गुरुग्राम, बेंगलोर या चेन्नई? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी चेन्नई में बनाया जाएगा भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क, और इसे जो है रिलायंस इंडस्ट्री बनाएगी, रिलायंस इंडस्ट्री इसे बनाएगी। और इसकी जो कुल लागत रखी गई वह 1424 करोड़ रुपए इसकी कुल लागत आंकी गई है और इसे भारत माला परियोजना के तहत बनाया जाएगा।
भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो चेन्नई में बनाया जाएगा। आप लोग करंट अफेयर को देखते रहिए और अपनी एक नोटबुक जरूर बना लीजिए करंट अफेयर की। आज हम लोग 100 करंट अफेयर को कवर कर लेंगे और जल्दी आपकी ये 400 से 500 करंट अफेयर आपका पूरा हो जाएगा। और ये इतने जो करंट अफेयर आपको कराए जाएंगे वो आपके यूपीएससी किसी भी एग्जाम के लिए सफिशियंट होंगे। जिस प्रकार के करंट अफेयर कराया जा रहा है आप यूट्यूब में देख लीजिएगा, आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, क्योंकि डायरेक्ट प्रश्न आपको इसी प्रकार से पूछे जाएंगे। कुछ स्टेटमेंट कराएंगे और कुछ आपको छोटे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। हाल ही में किस शहर में, किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड जीता है? पुणे, इंदौर, हैदराबाद या अहमदाबाद? तो यह जो अवार्ड है वह हैदराबाद ने जीता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड को जीत लिया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। हाल ही में कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित किया गया है? केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या आंध्र प्रदेश? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन बी तमिलनाडु सरकार द्वारा जो है कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य को सूचित किया गया है, अधिसूचित किया गया है। और यह जो है तमिलनाडु का सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य होगा और इसका जो कुल एरिया है वह छः सौ छियासी वर्ग किलोमीटर इसका कुल एरिया है। और वर्तमान में जो है तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं वह एम के स्टालिन जी हैं। एम के स्टालिन जो है वह वर्तमान में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। मध्य प्रदेश के कोनो राष्ट्रीय उद्यान और अन्य उपयुक्त निर्दिष्ट क्षेत्रों में चीतों की निगरानी के लिए चीता टास्क फोर्स का गठन किया गया है। इसमें कुल सात सदस्य हैं और इसकी जो अवधि है वो दो वर्ष रखी गई है। इसमें आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, केवल तीन या एक दो और तीन। इसका जो पहला स्टेटमेंट यह सही है। मध्य प्रदेश के कोनो राष्ट्रीय उद्यान में जो चीते लाए गए हैं उनकी निगरानी के लिए चीता टास्क फोर्स का गठन किया गया है। इसमें सात सदस्य नहीं है, इसमें कुल नौ सदस्य हैं और इसकी जो अवधि रखी गई है वो दो वर्ष रखी गई है। तो इस प्रकार जो है पहला और तीसरा आपका सही है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि नामीबिया देश से नामीबिया देश से कुल आठ चीते लाए गए हैं, जिनमें पांच मादा हैं और तीन जो है नर चीता हैं, नर चीता हैं। और इसे सत्रह सितंबर 2022 को नामीबिया से लाया गया है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत से चीते जो विलुप्त हो गए थे वह वर्ष उन्नीस सौ बावन में जो है इसे विलुप्त घोषित कर दिया गया था और इसे लाकर मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
हड़प्पा संस्कृत पर दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ बनाया जाएगा? कालीबंगा, लोथल, राखीगढ़ी या धोलेवीरा? तो यह जो बनाया जाएगा यह हरियाणा के राखीगढ़ी में बनाया जाएगा। हड़प्पा संस्कृत पर दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय, इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आते हैं अगला प्रश्न लोग। उत्तर भारत के पहले हाइपर स्केल डाटा सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? नोएडा, नई दिल्ली, इंदौर या धर्मशाला? तो यह जो उद्घाटन किया गया है यह उत्तर प्रदेश के नोएडा में किया गया है, उत्तर भारत के पहले हाइपर स्केल डाटा सेंटर का, और यह भारत का दूसरा डाटा सेंटर है। और इसकी जो लागत कुल आंकी गई है वह सात हज़ार करोड़ रुपये जो है इसकी कुल लागत आएगी। आते हैं अगला प्रश्न लोग। G twenty science working group secretariat के रूप में किसे नामित किया गया है? IIT Delhi, IIT Madras, Indian Institute of Sciences Bengaluru या आईआईटी कानपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो option C Indian Institute of Sciences Bengaluru को G twenty science working group secretariat के रूप में नामित किया गया है। और 2023 की जो इसकी थीम रखी गई है वह नवोन्मेषी सतत विकास के लिए विघटनकारी विज्ञान जो है इसकी थीम रखी गई है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।